जिसको हम योग शास्त्र में सच्चिदानंद कहते हैं, वो Bliss है, वो आनंद है। लेकिन Happiness वो कुछ और है। हैप्पी कब होते हैं? जब अपनी ज़िंदगी की जो ज़रूरत चीज़ है, रोटी, कपड़ा, मकान, ठीक से हो जाए तो उसे चैन मिलता है। जहाँ अशांति न हो वहाँ शांति है, वहाँ सुख है, चैन है। श्री कृष्ण भगवान का एक बहुत सुंदर श्लोक है, अध्याय टू सिक्सटी सिक्स श्लोक का। वहाँ कहते हैं कि सभी प्राणी को सुख चाहिए। किसको सुख नहीं चाहिए? हर आदमी को, हर जीव जंतु को, पेड़ पौधों को भी चैन चाहिए। उनको भी कुछ नहीं मिलेगा खाना पीना तो वो सूख जाते हैं। जिनके हृदय में शांति नहीं है वो सुख नहीं पा सकता है। सब कुछ होते हुए भी शांति न होने से, वो सुख होते हुए भी, सब कुछ होते हुए भी वो उससे दूर रहेगी। तो शांति कैसे प्राप्त करें? शांत मन कैसे हुए? शांति और मन का बहुत गहरा संबंध है। जो मन मनन कर सके, कंटेम्पलेशन कर सके, हारमोनी बना सके, वहाँ शांति रहती है। और मनन कब कैसे कर सके हम? जब हमारे विचार, हमारे मन अपने काबू में हो। और मन कब काबू में होएगा? जब आप ध्यान करोगे तभी होएगा। तो इसका रिश्ता देख लो आप, इसका संबंध जोड़ लो। ध्यान और सुख, चैन, शांति, they are directly dependent. क्योंकि जो ध्यान में ही हो जाता है उनकी विवेक बुद्धि भी सुधर जाती है। उनको क्या करना है, क्या नहीं करना है, सब चीज़ का भान हो जाता है। ऐसे गलत चीज़ करने से पहले ही ध्यान में ही लोगों को पता चल जाता है कि ये करूँ या ना करूँ। छोटे बच्चे को भी पता होता है, कुछ हाथ से दूध की बोतल गिर जाती है, चार महीने का हो या पाँच महीने का, उसको भी पता होता है कि कुछ गलत हो गया।
हमको क्यों नहीं होता है? हमको भी होता है, लेकिन हम सुनना नहीं चाहते हैं। किसी को गाली दे दी, कोई बात नहीं है, हमारा हक है गाली देने का। ऐसे लोगों को हम कैसे ट्रेन कर सकें? ईश्वर उनको ही पसंद करते हैं जो खुले दिल से आते हैं, कहते हैं कि आपकी मदद चाहिए, मैं आगे नहीं बढ़ रहा हूँ। दुर्योधन का घमंड था, आप सबको पता है, जाना में धर्मम न च मे प्रवृत्ति। मैं जानता हूँ धर्म क्या है, कुछ कर्म नहीं कर सकता हूँ मैं। मैं जानता हूँ कि अधर्म भी क्या है, लेकिन उसको छूटता भी नहीं है। लेकिन उसमें थोड़ी सी ज़्यादा अकल होती तो कृष्ण कृष्ण को कह सकते थे कि प्रभु मुझे मदद कीजिए, माय हार्ट इज ओपन, मेरा हृदय खुला है। लेकिन हम भूल करने के बाद भी स्वीकारित नहीं करते हैं, उस पर अपने संस्कारों पे और बोझ बनता ही रहता है। जब तक संस्कार रहेंगे अच्छे बुरे, तब तक के जन्म मरण का चक्कर तो चलता ही रहेगा। और बुरा भोगने के लिए हो या अच्छा भोगने के लिए हो, भोगने के लिए तो आना ही पड़ेगा। तो योग शास्त्र कहता है जब तक हम संस्कार विहीन, टोटल संस्कार विहीन नहीं होते हैं, तब तक मोक्ष की अपेक्षा हम कभी नहीं कर सकते हैं।